नमस्कार मित्रों, आप सभी का TOPPERS CLUB IAS ACADEMY में स्वागत है। और मित्रों, हम सभी लोग हिंदी विषय से TGT, PGT, LT, NVS, KVS की परीक्षाओं से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरी को हम सभी लोग हिंदी साहित्य के कालक्रम के अनुसार अध्ययन कर रहे हैं। और इससे पहले मित्रों, हम लोग रीत काल के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न को कर रहे थे और आज उसी के आगे कोई आगे के जो महत्वपूर्ण प्रश्न है उसका अध्ययन क्रमिक रूप से करेंगे। तो शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है कि कवि भूषण को भूषण की उपाधि किसने दिया? तो इसमें विकल्प आपका है रीवा नरेश विश्वनाथ, नाभादास, जगत सिंह और चित्रकूट नरेश सोलंकी। तो इसमें जो विकल्प आपका सही होगा वह होगा चित्रकूट नरेश सोलंकी राजा रुद्र सिंह। राजा रुद्र सिंह ने इनको कवि भूषण को भूषण की उपाधि दिया था। तो भूषण का अगर मूल नाम की बात करें तो इनका मूल नाम अलग अलग कवियों ने दिया, जैसे डॉक्टर गणपत चंद्र गुप्त हैं, इनका मूल नाम बताया है पतिराम या मनीराम। और आचार्य विश्वनाथ प्रसाद मिश्र हैं, इनका जो नाम बताया है वह घनश्याम बताया है। और कवि भूषण वीर रस के कवि थे और यह जो है रीतबद्ध में अलंकार निरूपक कवि माने जाते हैं। और इनकी रचनाओं की अगर हम बात करें, यह शिवराज भूषण है, भूषण हजारा, शिवा बावनी है और छत्रसाल दशक है इनकी रचनाएं। अगला प्रश्न इन्हीं के बारे में दिया है कि रीतकालीन किस कवि को पालकी यात्रा में महाराजा छत्रसाल ने कंधा लगाया था? तो इसमें विकल्प आपका है केशवदास, पद्माकर, भूषण और बिहारी दास। तो इसमें जो विकल्प आपका सही होगा वह होगा गा सही होगा। भूषण की पालकी में महाराजा छत्रसाल ने एक बार भूषण की पालकी में कंधा लगाया था और <clears throat> जिस पर भूषण ने कहा था कि शिवा को बखानो कि बखानो छत्रसाल को, यह पंक्ति काफ़ी महत्वपूर्ण है, यह कई परीक्षाओं में पूछा भी गया है। शिवा को बखानो की बखानो छत्रसाल ने सतसाल को, यह भूषण ने महाराजा छत्रसाल के बारे में लिखा था, कि प्रशंसा के में लिखा था। अगला प्रश्न है कि आचार्य शुक्ल ने हिंदू जात के का प्रतिनिधित्व कवि किसे कहा है? इसमें विकल्प आपका है कबीर, भूषण, मैथिली शरण गुप्त और तुलसीदास। तो इसमें जो विकल्प आपका सही होगा वह खा सही विकल्प सही होगा। आचार्य शुक्ल ने हिंदू जात का अगर प्रतिनिधित्व कवि माना है वह भूषण को माना है। अगला प्रश्न है कि रीत काल में श्रृंगार रस की प्रधारा को वीर रस की ओर प्रभावित प्रवर्तित करने का श्रेय किसे जाता है? तो इसमें विकल्प आपका देव, पद्माकर, चिंतामणि और भूषण। इसमें विकल्प आपका सही होगा घा विकल्प सही होगा भूषण। रीत काल में श्रृंगार की धारा को, को वीर रस की ओर प्रवर्तित करने का श्रेय भूषण को जाता है। भूषण के बारे में अगर बात करें तो इनके अन्य भाई हैं, वह है चिंतामणि हैं और मतिराम है और जटाशंकर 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 त्रिपाठी हैं। और इनकी रचनाओं की अगर एक बार हम फिर बात कर लेते हैं, काफ़ी महत्वपूर्ण है और परीक्षाओं में पूछता है तो हम लोग कर नहीं पाते हैं जल्दी से, तो बार बार अगर करते हैं तो हम लोगों को याद भी रहेगा। तो एक बार फिर से देख लेते हैं। वह छत्रसाल दशक है, शिवा बावनी है, शिवराज भूषण है, भूषण हजारा है।
अगला प्रश्न है कि इसमें निम्न में मिलान करना है। इसमें रचयिता जो दिया गया है वह है देव, सुखदेव मिश्र, श्रीधर और कालिदास द्विवेदी। और जो रचना है वह राग रत्नाकर, वृत्त वृत्त विचार है और वर वधु विनोद है, जंग नामा है। तो इसमें जो देव है, देव की जो रचना है वह राग रत्नाकर है, सुखदेव मिश्र का है, वृत्त विचार है, श्रीधर का है जंगनामा और कालिदास द्विवेदी का वर वधु। यानी राग रत्नाकर, वृत्त विचार, वर वधु नहीं सॉरी जंगनामा और वर वधु। तो राग रत्नाकर, वृत्त विचार, वर वधु, जंगनामा, वर वधु, इसमें गा विकल्प आपका सही होगा। राग रत्नाकर, वृत्त विचार, जंगनामा, वर वधु। जो इसमें राग रत्नाकर है, एक बार फिर देख लेते हैं, देव का है, और जो वृत्त विचार है वह सुखदेव मिश्र का है, और जंगनामा जो है श्रीधर का है, और जो आपका वर वधु विनोद है वह कालिदास का है, कालिदास द्विवेदी जी का है। अगला है कि आचार्य शुक्ल के अनुसार केशव के ग्रंथों की संख्या है, तो इसमें विकल्प आपका दिया गया है नौ, सात, आठ, दस। तो इसमें आचार्य शुक्ल के अनुसार पूछा है तो इसमें सात सही होगा। अगर अन्य के अन्य वैसे पूछता है कि केशव के ग्रंथों की रचना कितना है तो नौ माना जाता है, और आचार्य शुक्ल ने इनके सात माना है। तो उनको हम कालक्रम के अनुसार देख लेते हैं। जो आचार्य शुक्ल ने कहा है वह है रसिक प्रिया है, रामचंद्रिका है, कवि प्रिया है, रतन बावनी है, वीर सिंह देवचरित है, विज्ञान गीता है और जहांगीर जस चंद्रिका है। यह सातों जो है आचार्य शुक्ल की हैं और इसमें दो और आ जाता है, वह है नखशिख है और छंदमाल। यह जो है अन्य को लेकर के नौ रचनाएं हो जाती हैं। लेकिन अगर इसमें देखना है कि केशवदास के ग्रंथों को पूछा है तो किसके अनुसार पूछा गया, अगर आचार्य शुक्ल के अनुसार पूछा गया है तो सात सही होगा और इसमें विकल्प आपका सात सही है। अन्य के अगर केशवदास के ग्रंथों की संख्या पूछता है तो नौ सही होगा। अगला है कि रामचंद्रिका की रचना का वर्ष क्या है, तो इसमें विकल्प आपका दिया गया है सोलह सौ दस ईस्वी में, सोलह सौ पाँच ईस्वी में, सोलह सौ एक ईस्वी में और पंद्रह सौ पंचानवे ईस्वी में। तो इसमें जो विकल्प आपका सही होगा वह सोलह सौ एक ईस्वी में होगा, सही होगा। अगला है छंदों का वैविध्य केशव की किस रचना में मिलता है, तो इसमें विकल्प आपका रामचंद्रिका, कविप्रिया और रसिक प्रिया, विज्ञान गीता। तो इसमें जो विकल्प आपका सही होगा वह का विकल्प सही होगा, रामचंद्रिका में छंदों का विविधता यानी अनेकता मिलता है। और ये जो इनकी रचना है काफ़ी महत्वपूर्ण रचना है, वह इनकी जो रचना है रामचंद्रिका, ये राम के चरित्र पर आधारित रचना है, एक प्रमुख रचना है और यह प्रबंध एक प्रबंध काव्य है।
अगला प्रश्न है, केशव दास का जन्म हुआ था, तो इसमें विकल्प आपका दिया गया है पंद्रह सौ पचपन ईस्वी में, पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में और <clears throat> पंद्रह सौ सत्तावन ईस्वी में, पंद्रह सौ साठ ईस्वी में। तो इसमें जो विकल्प सही होगा वह का विकल्प सही होगा, पंद्रह सौ पचपन ईस्वी में केशवदास जी का जन्म हुआ था। और केशव केशवदास का जो जन्म हुआ था वह बुंदेलखंड के ओरछा नगर में हुआ था और इनकी जो मृत्यु हुई थी वह सोलह सौ सत्रह ईस्वी में हुई थी। और इनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं वह रामचंद्रिका है, कविप्रिया है, रसिक प्रिया है, जंगीर जंगीर जहांगीर जसचंद्रिका है, विज्ञान गीता है और नखशिख है, छंदमाल है, ये सब इनकी रचनाएं हैं। अगला है केशवदास द्वारा जहांगीर की प्रशंसा में लिखा गया ग्रंथ है, तो इसमें विकल्प आपका है जहांगीर जस चंद्रिका, कविप्रिया, रसिक प्रिया, रामचंद्रिका। तो इसमें जो विकल्प आपका सही होगा वह आपका का विकल्प सही होगा, जहांगीर जस चंद्रिका। जहांगीर जस चंद्रिका जो है ये केशवदास ने जहांगीर की प्रशंसा में लिखा गया मतलब ग्रंथ है इनका। अगर हम जहांगीर जस चंद्रिका की बात करें तो यह सोलह सौ बारह ईस्वी में इन्होंने लिखा था, सोलह सौ बारह ईस्वी में, और यह एक प्रबंध काव्य रचना है इनकी। और अगर हम कवि प्रिया की बात करें तो कवि प्रिया यह रीत ग्रंथ रचना है जो अलंकारों का वर्णन इसमें किया गया है। और रसिक प्रिया की बात करें, यह रीत ग्रंथ रचना यह भी है, यह रस श्रृंगार का रस मतलब यानी श्रृंगार रस का वर्णन किया गया है इसमें। और रामचंद्रिका की बात करें, यह भी प्रबंध रचना है, यह राम के चरित्र पर आधारित रचना है। अगला है केशव ने किस ग्रंथ की रचना एक रात में की थी? विकल्प आपका है रसिक प्रिया, रामचंद्रिका, विज्ञान गीता, इनमें से कोई नहीं। तो इसमें जो विकल्प आपका सही होगा वह आपका विकल्प गा खा सही होगा, रामचंद्रिका। रामचंद्रिका की रचना जो है केशवदास ने एक रात में किया था, तो विकल्प इसमें आपका खा सही होगा। अगला है कि हिंदी साहित्य का प्रथम काव्य शास्त्रीय ग्रंथ माना जाता है, इसमें विकल्प आपका है रसिक प्रिया, नैषध चरित और चिंतामणि और कवि प्रिया। तो इसमें जो आपका सही विकल्प होगा वह आपका कवि प्रिया सही होगा। कवि प्रिया को का जो है प्रथम काव्य शास्त्रीय ग्रंथ माना जाता है और यह सोलह सौ एक ईस्वी में इन्होंने किया था, सोलह सौ एक ईस्वी में। और इसमें सोलह अध्याय यानी सोलह प्रकाश के रूप में मिलता है, यानी सोलह अध्याय मिलता है और ये एक रीत ग्रंथ है, इसमें अलंकारों का वर्णन है। अगला प्रश्न है कि आचार्य शुक्ल ने उक्त वैचित्र और शब्द कीड़ा का प्रेमी किस कवि को कहा है? तो इसमें विकल्प आपका है केशवदास, चिंतामणि, घनानंद और बिहारी। तो शुक्ल जी ने इसमें जो विकल्प आपका सही होगा वह विकल्प आपका का सही होगा, केशवदास को आचार्य शुक्ल ने उक्त वैचित्र और शब्द कीड़ा का प्रेमी कहा था। और एक है बहुत इंपॉर्टेंट है, कहा था कि कठिन काव्य का प्रेत।
और ये रचना इन्होंने लिखा था रामचंद्रिका के ऊपर इन्होंने लिखा था कि यह आचार्य कवि यानी केशवदास को इन्होंने कठिन काव्य का प्रेत भी कहा था और हृदय विहीन कवि भी इन्होंने कहा था। तो उक्त वैचित्र शब्द कीड़ा प्रेमी, कठिन काव्य का प्रेत, हृदय विहीन कवि, यह केशवदास को आचार्य शुक्ल ने कहा था। अगला है रामचंद्रिका में केशव को सर्वाधिक सफलता मिली है, तो इसमें विकल्प आपका संवाद योजना, अंग विभाजन, अलंकार योजना और रस योजना। तो इसमें जो विकल्प आपका सही होगा वह संवाद योजना। संवाद योजना के रूप में सर्वाधिक केशवदास को सफलता मिली है रामचंद्रिका में। अगला प्रश्न है कि केशव केशव को कब हृदय नहीं मिला मिला था कहकर किस आलोचक ने केशव को हृदय विहीन कवि घोषित किया? इसमें विकल्प आपका है आचार्य नागेंद्र, कृष्ण शंकर शुक्ल है, हजार हजारी प्रसाद द्विवेदी, आचार्य रामचंद्र शुक्ल है। तो इसमें जो विकल्प आपका सही होगा वह आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने केशवदास को हृदय कभी हृदय नहीं मिला था, यानी हृदय विहीन हृदय विहीन कवि कहा था और कठिन काव्य का प्रेत भी कहा था, शब्द क्रीड़ा का प्रेमी भी कहा था, उक्त वैचित्य भी कहा था। अगला है आचार्य केशवदास को कठिन काव्य का प्रेत किस कवि आलोचक ने कहा है? और इसमें विकल्प आपका आचार्य पदम सिंह शर्मा, आचार्य नंदुलाल वाजपेयी, आचार्य विश्वनाथ प्रसाद मिश्र और आचार्य रामचंद्र शुक्ल। इसमें जो विकल्प आपका सही होगा वह विकल्प घा सही होगा, आचार्य रामचंद्र शुक्ल। अगला है केशव ने कब प्रिया की रचना किस गणिका को शिक्षा देने के लिए की थी? इसमें विकल्प आपका है रमा, राय प्रवीण, सरदा शिवा और सभी को। तो इसमें जो सही विकल्प सही मतलब सही विकल्प है वह राय प्रवीण गणिका को इन्होंने शिक्षा देने के लिए कवि प्रिया की रचना किया था। और कवि प्रिया जो है इनका यह प्रथम यह प्रथम काव्यशास्त्रीय ग्रंथ माना जाता है कवि प्रिया। और इसकी जो रचना है काफ़ी एक बार फिर से बता देते हैं, सोलह सौ एक ईस्वी में इसकी रचना इन्होंने किया था। इसमें सोलह प्रकाश यानी सोलह अध्याय हैं और यह एक रीत ग्रंथ है, इसमें अलंकारों का वर्णन है। अगला है डॉक्टर कृष्ण शंकर शुक्ल ने आचार्य केशवदास पर एक समीक्षात्मक पुस्तक लिखी, उस पुस्तक का नाम है। तो इसमें विकल्प विकल्प दिया गया है केशव का आचारत्व, केशव की प्रतिभा और केशव की कला, केशव की काव्य कला। तो इसमें जो विकल्प आपका सही होगा वह घा सही होगा, केशव की काव्य कला। अगला प्रश्न है विज्ञान गीता किसकी कृत है? तो इसमें विकल्प आपका है चिंतामणि, केशवदास और तुलसीदास और कृष्णदास। तो इसमें जो विकल्प आपका सही होगा वह आपका खास सही होगा विज्ञान गीता केशवदास की रचना है और इसको 1610 ईस्वी में इन्होंने लिखा था और यह है इसमें 21 प्रभाव यानी 21 अध्याय हैं और यह इनकी प्रबंध एक, एक प्रबंध रचना है और इसमें जो इसकी विशेषता है इसमें प्रबोध प्रबोध चंद्रोदय का अनुवाद है। अगला है सेनापति का कवि रत्नाकर, कवित रत्नाकर किस प्रकार का ग्रंथ है? इसमें विकल्प आपका नीति संबंधी, वीर रस संबंधी, श्रृंगार संबंधी और भक्ति संबंधी। तो इसमें जो विकल्प आपका सही होगा वह आपका घा सही होगा, भक्ति संबंधी। अगर सेनापति की बात करें, एक कवि रत्नाकर इन्होंने एक रचना है, एक रचना और है काव्य कल्पद्रुम। और काव्य कल, काव्य कल्पद्रुम की बात करें, यह इसे एक रीत ग्रंथ माना जाता है और इसमें पांच तरंग तीन, तीन सौ चौरानवे छंद में इन्होंने लिखा था और यह राम कथा का वर्णन इसमें मिलता है। और इनका यह इनकी जो रचनाएं हैं यह ब्रजभाषा में इन्होंने लिखा था। इनके जो प्रिय अलंकार है वह शेष श्लेष अलंकार है। अगला है कि मति राम की वृत्त ककृत वृत्त कौमुदी का वर्ण विषय है, तो इसमें विकल्प आपका छंद, रस, अलंकार और ध्वनि। तो इसमें जो विकल्प आपका सही होगा वह का विकल्प सही होगा, छंद। अगला है राम चंद्रभूषण के लेखक कौन है? इसमें विकल्प आपका तुलसी, रहीम, तोष, गोप। तो इसमें जो विकल्प आपका सही होगा रामचंद्र भूषण के लेखक जो हैं वो गोप कवि हैं। अगला प्रश्न है कि आचार्य रामचंद्र रामचंद्र शुक्ल ने केशव को किस काल के अंतर्गत रखा है? तो इसमें विकल्प आपका है रीत, भक्ति आदि किसी में से नहीं। तो इसमें जो विकल्प आपका सही होगा वह आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने केशव को भक्ति काल के अंतर्गत रखा है, बल्कि इनमें जो डॉक्टर नगेंद्र हैं और आचार्य विश्वनाथ प्रसाद मिश्र हैं और गणपत चंद्र गणपत चंद्र गुप्त हैं, वह रीत काव्य का प्रवर्तक इनको माना है केशवदास को। अगला है बिहारी और देव की श्रेष्ठता के श्रेष्ठता के संबंध में विवाद को जन्म देने वाले आलोचक हैं। विकल्प आपका है मिश्र बंधु, पदम सिंह शर्मा, किस बिहारी मिश्र, लाला भगवान दीन। तो इसमें जो आपका सही विकल्प होगा वह है मिश्र बंधु का विकल्प सही है, मिश्र बंधु। अगला है देव का पूरा नाम है, तो इसमें विकल्प आपका है देवसेन, देवराज और देवदत्त और देवदास। तो इसमें जो आपका सही विकल्प होगा वह देवदत्त होगा, का विकल्प सही है देवदत्त। अगर हम देवदत्त की बात करें तो देवदत्त का जो जन्म हुआ था वह उत्तर प्रदेश में हुआ था और यह रीतबद्ध के कवि हैं। और इनकी हम रचनाओं को अगर देखते हैं तो इनकी जो रचनाएं हैं वह जात विलास हैं, भाव विलास हैं, देव माया प्रपंच है, रास रस विलास हैं, सुजान विनोद हैं।
अगला है कि देव किस वर्ग के कवि हैं? इसमें विकल्प है रीत सिद्ध, रीतबद्ध, रीत मुक्त, वीर कवि। तो इसमें जो विकल्प आपका सही होगा वह रीतबद्ध कवि हैं। अगला है कि देव का प्रथम ग्रंथ है, तो इसमें विकल्प आपका है जात विलास, भाव विलास, देव माया प्रपंच और रस विलास। तो इसमें जो आ, सही विकल्प आपका है वह आपका भाव विलास। देव का प्रथम ग्रंथ माना जाता है भाव विलास और देवचरित्र, देवचरित्र इनका जो है वह प्रबंध का माना जाता है। इनकी रचनाओं को एक बार हम फिर देख लेते हैं। वह भाव विलास है, देवमाया प्रपंच है और रस विलास है, सुजान विनोद है। अगला है कवि देव का जन्म किस प्रांत में हुआ है? इसमें विकल्प आपका है उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश, दिल्ली। तो इसमें जो सही विकल्प है का विकल्प सही होगा उत्तर प्रदेश के एटा जिले में उनका हुआ जन्म हुआ था। अगला है रीत काल के किस कवि ने सर्वाधिक बहत्तर ग्रंथ की रचना लिखे हैं, ग्रंथ बहत्तर ग्रंथ लिखे हैं? तो इसमें विकल्प आपका कुलपत मिश्र, ग्वाल, देव और वृंद। इसमें जो सही विकल्प होगा वह देव। लेकिन इनकी प्रमुख जो रचना है वो एक बार हम फिर देख लेते हैं। वह जात विलास है, भाव विलास है, देव माया प्रपंच है, रस विलास है, सुजान विनोद है। और भाव विलास को प्रबंध ग्रंथ माना जाता है, देवचरित को प्रबंध, देवचरित और को प्रबंध काव्य माना जाता है। अगला देव किस दृष्टि से अधिक सफल रहे? तो इसमें विकल्प आपका है आचार्य, कवि और टीकाकार, इनमें से कोई नहीं। तो इसमें जो विकल्प आपका सही होगा वह कवि के रूप में अधिक प्रसिद्ध रहे, सफल रहे। अगला प्रश्न है कि आचार्य देव द्वारा रचित देवचरित किस प्रकार का ग्रंथ है? इसमें विकल्प आपका है प्रबंध काव्य, खंड काव्य, चंपू काव्य, रीत ग्रंथ। इसमें जो विकल्प आपका सही होगा वह प्रबंध काव्य सही होगा, का विकल्प सही है। अगला प्रश्न है कि सुजान विनोद के रचनाकार हैं, तो इसमें विकल्प आपका दिया गया है घनानंद, देव, मतिराम, पद्माकर। तो इसमें जो आपका सही विकल्प होगा वह देव विनोद सही होगा, नहीं देव सही होगा। अगला है चिंतामणि, चिंतामणि द्वारा रचित प्रबंध काव्य है, तो इसमें विकल्प आपका है कृष्णचरित, काव्य प्रकाश, श्रृंगारस मंजरी और रस विलास। तो इसमें जो आपका सही विकल्प होगा वह का से का सही होगा कृष्ण चरित्र। कृष्ण चरित्र इनकी प्रबंध काव्य रचना है। और चिंतामणि की बात करें वह यह रसवादी कवि थे और इनके जो भाई हैं वह भूषण हैं, मतिराम है, जटाशंकर त्रिपाठी, जटाशंकर त्रिपाठी हैं। और इनकी जो प्रमुख रचना है वह कृष्ण चरित्र है, काव्य प्रकाश है, श्रृंगारस मंजरी है और रस विलास है और काव्य विवेक है, छंद विचार है, अब कवि कुल कल्पतरु है।
अगला है चिंतामणि का सर्वाधिक प्रसिद्ध ग्रंथ है, जिसमें विकल्प आपका है रसविलास, काव्य विवेक, कवि कुल कल्पतरु और छंद विचार। तो इसमें जो आपका सही विकल्प होगा वह गा सही होगा, कवि कुल कल्पतरु इनकी जो है सर्वाधिक प्रसिद्ध ग्रंथ है। अगला है चिंतामणि त्रिपाठी की आश्रयदाता थे, तो इसमें विकल्प आपका है शाहजी भोसले, दारा शिकोह, शाहजहां, उपयुक्त सभी। इसमें से घा सही होगा, उपयुक्त सभी, यह सभी के आश्रयदाता रहे हैं त्रिपाठी, चिंतामणि त्रिपाठी। और इनकी जो सब प्रमुख विशेषता है वह यह सर्वांग निरूपण की श्रेणी में आते हैं। अगला है चिंतामणि के भाई का नाम नहीं है, इसमें विकल्प आपका है भूषण, मतिराम, रत्नाकर और जटाशंकर। तो इसमें जो सही विकल्प होगा वह आपका रत्नाकर नहीं सही होगा, बाकी इनके भूषण, मतिराम, जटाशंकर जटाशंकर हैं। अगला है कौन सा आचार रसवादी है, इसमें विकल्प आपका है वामन, चिंतामणि, केशव और भूप सिंह। तो इसमें जो सही आपका विकल्प होगा वह आपका खास ही होगा चिंतामणि। चिंतामणि के बारे में एक बार फिर से बात कर लेते हैं इनकी रचनाओं के। यह रसवादी आचार्य थे और इनकी जो प्रमुख रचना है वह कृष्ण चरित है, काव्य प्रकाश है, श्रृंगार रस मंजरी है, रस मंजरी रस विलास है, काव्य विवेक है, छंद विचार है, कवि कुल कल्पतरु है। और इनकी जो श्रृंगार रस मंजरी है वह नायिका नायक नायिका भेद नायक रस नायक नायक नायिका भेद की रचना है। अगला है चिंतामणि आते हैं, इसमें विकल्प आपका सर्वांग निरूपण की श्रेणी में, विशिष्टांग श्रेणी श्रेणी निरूपक की श्रेणी में, छंदोत निरूपक की श्रेणी में और रस निरूपक की श्रेणी में। तो इसमें जो आपका सही विकल्प होगा वह आपका का सही होगा, सर्वांग निरूपण की श्रेणी में आते हैं चिंतामणि और यह रीतबद्ध के कवि थे। और एक बार इनके बारे में हम फिर बात करते करते हैं, यह रसवादी कवि हैं और <clears throat> इनकी प्रमुख रचना है वह कृष्ण चरित है, काव्य प्रकाश है, श्रृंगार रस मंजरी है, रस विलास है, काव्य विवेक है, छंद विचार है, कवि कुल कल्पतरु हैं। और ये आश्रयदाता शाहजी भोसले, शाहजहाँ, दारा शिकोह, इनके जो भाई हैं भूषण, मतिराम, जटाशंकर हैं। और श्रृंगार श्रृंगार मंजरी जो इनकी रचना है वह नायक नायिका भेद की रचना है। इनकी जो प्रमुख विशेषता है हमने बता ही दिया कि सर्वांग निरूपण की श्रेणी में आते हैं। ये आज का हमारा आखिरी प्रश्न था और आगे के जो महत्वपूर्ण प्रश्न है उसको हम एक बार फिर लेकर मिलेंगे अगले वीडियो में। तो तो चलते हैं। अगर वीडियो अगर मित्रों हमारा वीडियो आपको लोगों को अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो मिलेंगे आगे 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 एक महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ। नमस्कार, धन्यवाद।